Hello friends, welcome back to my channel Amriti fashion villa. आज की वीडियो में हम laddugopal जी के लिए ड्रेस बनाने वाले हैं। हमने बहुत ही ब्यूटीफुल सी ड्रेस बनाई है और देखिए हमने यहाँ पे एकदम मैचिंग की कैप भी इनके लिए बनाई हुई है। तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ आप चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ में बेल आइकन पर प्रेस करके ऑल पे क्लिक कर लें, जिससे मेरे आने वाली वीडियोज़ का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। और अगर आपने मुझे अभी तक इंस्टाग्राम पर फॉलो नहीं किया तो मुझे वहाँ पर भी फॉलो करिए। मेरा इंस्टाग्राम हैंडल है amritifashionvilla 50, या फिर लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। तो चलिए हम वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। और ये हमने छः नंबर के kanhaji को इस टाइम पहनाई हुई है ड्रेस। अब देखिए गाइस, वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैंने यहाँ पे इस तरह का बेस बनाया हुआ है। तो ये मैंने यहाँ पे, मैं आपको इसका डायमीटर बता दूं तो कितना इंच का है ये बता दूं पहले आपको। ये देखिए यहाँ पे इसका डायमीटर है लगभग साढ़े दस इंच। ये आप अपने छः नंबर के और पाँच नंबर तक के kanhaji को पहना सकते हैं। और इस तरह का बेस बनाना मैंने काफ़ी बार अपनी वीडियो में बताया हुआ है, तो आप वहां से जाके चेक कर सकते हैं। आप किसी भी साइज के लिए बहुत आसानी से बना सकते हैं। सिंपल सी मैंने चोली बनाई है और साथ में ये अपना घेर बना लिया। अब इसे इसे बनाने के लिए, इस ड्रेस पे लगाने के लिए हमें इस तरह का डिज़ाइन चाहिए। देखिए बहुत ही खूबसूरत सा डिज़ाइन मैंने यहाँ पे ये बनाया हुआ है। ये हम इस तरह से अपनी ड्रेस पे लगाएंगे। ये ड्रेस आप अपने kanhaji के लिए, अपने kanhaji के बर्थडे के लिए बना सकते हैं या फिर किसी भी पार्टी फंक्शन के लिए बना सकते हैं। बहुत ही खूबसूरत लगती है। और ये देखें, इसे भी बनाना बहुत इजी है। तो चलिए मैं एकदम स्टेप बाय स्टेप आसान तरीके से आपको इसे बनाना बताती हूँ। और इसमें जो भी सामान आपके पास नहीं होगा उसकी जगह पर मैं आपको बताऊंगी कि इसकी जगह आप क्या यूज़ कर सकते हैं। अब देखिए अपने इस डिजाइन को बनाने के लिए सबसे पहले हमने यहाँ पे ये येलो कलर में ऊन लिया है और साथ में मैंने पतली क्रोशिया हुक ली है। ये देखिए यहाँ पे ये चार नंबर की है, ये वीडियो में पता नहीं दी, हाँ देखिए दिख रही है, ये चार नंबर की है। हम क्या करेंगे, सबसे पहले यहाँ पे इस तरह से एक लूप बनाएंगे। ये देखें यहाँ पे ये हमने नॉट लगा के एक लूप बनाई है। अब इसमें अपने हुक को डालेंगे और हुक को डालने के बाद ये देखिए इसे इतना ढीला रखें कि आपकी हुक ऐसे सरकती रहे इसमें आराम से। यहाँ हमें चेन बनानी है। तो देखिए ये हमने अपनी, इसे हम पहले थोड़ा सा ढीला कर लेते हैं, अगर बहुत टाइट हो जाता है तो फिर बनाने में दिक्कत होगी। अब देखिए यहाँ पे हम इस तरह से अपनी एक चेन बनाएंगे। ये हमने एक बनाई, ये देखिए हमने दो बनाई, यहाँ पे ये हमारी तीन हो गई और ये चार, हमने यहाँ पे चार चेन बनाई। अब अपनी पहली चेन में हम डालेंगे यहाँ से इसे और यहाँ से इस तरह से फंदे को हम निकाल के स्लिप स्टिच से जोड़ देंगे। अब देखिए ये हमें एकदम छोटा सा सर्कल मिल गया है। हमें यहाँ पे क्या करना है, एक दो, हमने यहाँ दो चेन बनाई, इस तरह से करेंगे और अपने इस छोटे सर्कल में डालेंगे। यहाँ से फंदे को निकाला, तीन फंदे हैं, तीन फंदे से दो फंदा और दो फंदे से हमने एक फंदा कर दिया। फिर हमने इस तरह से किया, इसी हमें सर्कल में डालना है, फंदे को निकाला, तीन फंदे हैं, तीन फंदे से दो फंदा और दो फंदे से एक फंदा कर दिया। हमने यहाँ दो बार डबल क्रोशिया बनाई है और एक चेन जो हमने बनाई थी उसे भी हम डबल क्रोशिया मानते हैं। इस तरह से यहाँ पे टोटल तीन बार हमारा डबल क्रोशिया हो गया है। अब देखिए ये हमारा चार बार हो गया डबल क्रोशिया, ये हमारा पांच बार हो गया, ये हमारा छः बार हो गया, ये हमारा सातवां है। ये देखें, ये इस तरह से हमने यहाँ पे सात बार बनाया डबल क्रोशिया, ये हमने आठ बार बनाया, ये हमने नौ बार बनाया, ये हमने देखें ये दस बार बनाया, ये हमने यहाँ पे ग्यारह बार बनाया, ये हमने यहाँ पे देखें बारह बार बनाया, ये हमारा बारह बार हुआ है। अभी हमें यहाँ और बनाना है। ये देखें यहाँ पे हमने अपना ये तेरह बार बनाया, ये तेरहवा है हमारा, और यहाँ पे हमने ये चौदह बार बनाया, ये देखें ये हमारा पंद्रह बार हुआ, ये हमने यहाँ पे पंद्रह बार बनाया और ये लास्ट हमने सोलह बार बनाया। हमें यहाँ पे इस तरह से टोटल सोलह बार बनाना है। हमने यहाँ पे सोलह बार बना दिया। अब देखिए क्या करेंगे, यहाँ से ये जो हमने स्टार्टिंग में चेन बनाई थी इस चेन में हम डालेंगे और डालने के बाद यहाँ से हमने फंदे को निकाला, फंदे को निकालने के बाद यहाँ स्लिप स्टिच से जोड़ देंगे। ये देखिए ये हमें एक इस तरह से सर्कल मिल गया है। अब हमें क्या करना है, यहाँ पे एक दो तीन, हमने तीन चेन बनाई, इस तरह से करेंगे और यही सेम जगह डाल के हमें देखें डबल क्रोशिया बुन देना है। ये इस तरह से हमने बुना। अब यहाँ नेक्स्ट चेन में हमने एक बार बनाना है, ये हमने एक बार बनाया, फिर यहाँ अगली चेन में हम दो बार बनाएंगे। देखें ये एक और यही सेम चेन में हमने एक और बार बना दिया, ये हमने यहाँ पे दो बार बनाया। फिर अगली चेन में हमें एक बार बनाना है, यहाँ एक चेन में हम एक बार और दूसरी चेन में हम दो बार बनाएंगे। ये देखें ये दूसरी चेन है, इसमें हम डबल क्रोशिया दो बार बनाएंगे, ये इस तरह से। फिर ये देखिए नेक्स्ट चेन में हमने एक बार बनाया और इसके बाद वाली चेन में फिर हम दो बार बनाएंगे। ये हमारा एक बार हुआ और यही सेम चेन में हमने एक और बार बना दिया। इस तरह से हमें अपना ये पूरा रो कंप्लीट करना है। तो चलिए मैं आपके सामने ही कंप्लीट करती हूँ। ये देखिए हमने यहाँ पे इस तरह से बना दिया। अब हम क्या करेंगे, यहाँ फिर हम इसे स्लिप स्टिच की हेल्प से अपनी चेन में ज्वाइंट कर देंगे। ये देखिए ये हमने ज्वाइंट कर दिया, ये इस तरह से हमारा आ गया है। अब हमें क्या करना है, यहाँ पे देखिए ये हमने एक चेन बनाई और यहाँ फर्स्ट चेन में ही हम इस तरह से एक बार सिंगल क्रोशिया बनाएंगे। ये हमने यहाँ पे अपना सिंगल क्रोशिया इस तरह से बनाया है।
अब देखिए फिर हमें यहाँ पे क्या करना है, सिंगल क्रोशिया ही बनाना है। देखिए यहाँ पे हमने नेक्स्ट चेन में एक बार बनाया, फिर इसके बाद वाली चेन में हम दो बार बनाएंगे। अगली चेन में हमने एक और यही सेम चेन में हमने एक और बार बना दिया। देखिए फिर नेक्स्ट चेन में हमने एक बार बनाया और फिर इसके बाद वाली चेन में हम देखें एक और यही सेम चेन में एक और बार सिंगल क्रोशिया बनाएंगे। इस तरह से हमें अपना पूरा रो कंप्लीट करना है। चलिए मैं आपके सामने इसे करती हूँ। ये देखिए हमने यहाँ पे बना दिया। अब हम क्या करेंगे, यहाँ पे इसे इस तरह से स्लिप स्टिच की हेल्प से जोड़ देंगे। ये हमारा जुड़ गया। अब हमें यहाँ पे कान बनाना है। ये देखें ये हमारा एक छोटा सर्कल रेडी हो गया। ये कहीं से भी हमारा यहाँ पे सिकन नहीं है, एकदम प्लेन और बढ़िया सा रेडी हुआ है। हमें यहाँ पे अब क्या करना है, देखें एक दो तीन चार, हमने चार चेन बनाई, एक दो तीन, हमने यहाँ पे इस तरह से तीन बार लपेटा। तीन बार लपेटने के बाद यहीं सेम जगह पे डालेंगे जहाँ से निकल के हमारी चेन बनी है। और यहाँ देखिए एक फंदा निकला है। सबसे पहले यहाँ पे दो फंदे को उतारेंगे, फिर दो फंदे को उतारेंगे, फिर दो फंदे को उतारेंगे और लास्ट में हमारा दो फंदा यहाँ बच गया। फिर देखें इसे हमने दो और तीन, तीन बार लपेटा। फिर यहीं सेम जगह पे डालेंगे। डालने के बाद हमने फंदे को निकाला। देखें यहाँ पे सबसे पहले दो फंदे को उतारेंगे, फिर दो फंदे को उतारेंगे, फिर दो फंदे को उतारेंगे। अब देखें यहाँ पे हमारे पास तीन फंदे बच गए हैं। फिर हम इसे इसे तीन बार लपेट लेंगे। तीन बार लपेटने के बाद फिर हम सेम जगह पे डालेंगे। हमने फंदे को निकाला। सबसे पहले यहाँ पे हमें दो फंदे को उतारना है, फिर दो फंदे को और फिर दो फंदे को। अब देखिए यहाँ पर हमारे पास ऊपर चार फंदे बचे हैं। और हम क्या करेंगे, यहाँ से इन चारों फंदे को एक साथ ऐसे उतार देंगे। उतारने के बाद देखें एक दो तीन चार पाँच छः, हमें छः चेन बनानी है। इधर हमने चार बनाई थी, इधर हमें छः बनानी है। छः बनाने के बाद हम यहीं सेम जगह पे डाल के इसे स्लिप स्टिच की हेल्प से जोड़ लेंगे। ये हमने यहाँ पे देखें अपना एक कान बना दिया है। अब यहाँ पे हमें क्या करना है, ये देखिए ये हमने यहाँ पे अपनी इस तरह से फर्स्ट चेन में डाला, डालने के बाद फंदे को यहाँ से इस तरह से निकालेंगे। कुछ बुन नहीं रही हूँ मैं, देखिए हमने यहाँ दूसरे फंदे में डाला, इस तरह से निकाला, यहाँ इस फंदे से भी निकाल लेंगे। फिर हमने यहाँ पे अपने तीसरे फंदे में डाला, इस तरह से निकाला, यहाँ से भी निकालेंगे। फिर यहाँ हमने अपने चौथे फंदे में डाला, यहाँ से निकाला, यहाँ से इस तरह से भी निकाल लेंगे। फिर यहाँ देखें कि हमने पांचवें फंदे में डाला, इस तरह से निकाल लिया। फिर यहाँ पे हमने ये अपने छठे फंदे में डाला, इस तरह से निकाल लिया। फिर यहाँ हमने अपने सातवें फंदे में डाला, यहाँ से इसे इस तरह से निकाल लिया। और फिर ये हमने अपने लास्ट आठवें फंदे में डाला और इसे इस तरह से निकाल लिया। अब दूसरा कान हम यहाँ पे बनाएंगे। देखें एक दो तीन चार, हमने चार चेन बनाई, एक दो तीन, हमने इसे तीन बार लपेटा। यहाँ पे डालेंगे, फंदे को निकाला, देखें दो फंदे को एक बार, दो फंदे को एक बार, दो फंदे को एक बार, ऊपर दो फंदे बच गए। फिर हमने इसे तीन बार लपेटा, सेम जगह पे डालेंगे। डालने के बाद देखें दो फंदे को एक बार, दो फंदे को एक बार, फिर दो फंदे को एक बार, तीन फंदे बच गए ऊपर। फिर देखें इस तरह से तीन बार लपेटेंगे, सेम जगह पे डालेंगे, फिर दो फंदे को एक बार, दो फंदे को एक बार, दो फंदे को एक बार। अब देखें यहाँ चार फंदे बच गए, चारों फंदे को एक साथ निकाल के और यहाँ ऐसे जोड़ेंगे। जोड़ने के बाद हमें एक दो तीन चार पाँच छः, हमने छः चेन बनाई। छः चेन बनाने के बाद सेम जगह पे डाल के हम इसे स्लिप स्टिच की हेल्प से जोड़ेंगे। जोड़ने के बाद हमें क्या करना है, यहाँ पे देखें फर्स्ट चेन में हमने डाला और इस तरह से निकाल लिया। ये ज़रूरी है निकालना, नहीं तो हमारा कान एकदम अच्छे से नहीं आएगा। और फिर दूसरे चेन, चेन से भी हमने निकाल, निकालने के बाद इस तरह से निकालेंगे और अब हम यहाँ पे इसे कट कर देंगे, हमारी यहाँ पे नॉट आ जाएगी। ये हमारा अब येलो वाले का काम खत्म हो गया। ये इस तरह से आएगा। ये देखिए बहुत आसान और सिंपल तरीके से आप इसे बना सकते हैं। अब चलिए मैं यहाँ पे आपको पिंक कलर से बनाना बताती हूँ। अब देखिए मैंने यहाँ पे अपना पिंक कलर वाला ऊन ले लिया है और यहाँ पे अब हमने 2.5 एम एम में क्रोशिया हुक ले लिया। जरूरी नहीं है कि आप अपना हुक चेंज करें, बट मैंने यहाँ पे चेंज कर लिया, आप चाहें तो चेंज कर सकते हैं। अब देखिए यहाँ पे हमें एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, आठवीं जो चेन है यहाँ पे हम इस तरह से इसे डालेंगे और डालने के बाद यहाँ से हमने इस तरह से फंदे को निकाला। फंदे को निकालने के बाद हमने क्या करना है, देखें ये एक दो और तीन, हमने यहाँ तीन चेन बनाई। तीन चेन बनाने के बाद यहाँ हमें डबल क्रोशिया बनानी है। ये देखिए फर्स्ट चेन में हमें इस तरह से डाला और ये हमने एक बार डबल क्रोशिया बनाई। ये ऊन मेरा थोड़ा सा मोटा था इसलिए मैंने अपनी हुक भी थोड़ी सी मोटी कर ली है। आपका ऊन अगर बराबर है तो हुक आप सेम रख सकते हैं। देखिए सेम में हमने दो बार बना दिया। और फिर यहाँ अगले वाले में हम डालेंगे और दो बार बनाएंगे। हमें यहाँ पे सभी चेन में इसी तरह से दो दो बार बनानी है और बीच में हम किसी किसी चेन में अपना तीन बार भी बनाएंगे। देखिए अभी तो मैंने दो दो बार ही बनाया है, ये भी मैं अब नेक्स्ट चेन में भी दो ही बार बना रही हूँ। ये देखें ये एक और ये दो, बट इसके बाद वाली जो चेन आएगी उसमें मैं तीन बार बना लूँगी। ये देखिए तीन बार बनाने से यहाँ से थोड़ी सी फ्रिल आ जाएगी जो कि देख के बहुत ही खूबसूरत लगेगी। ये देखें हमने दो बार बनाया और यहीं सेम जगह डाल के हमने तीन बार बना दिया। फिर यहाँ नेक्स्ट चेन में हमने देखें ये एक और यहीं सेम चेन में एक और बार बनाया। फिर यहाँ अगली चेन में हमें दो बार बनाना है, ये हमने एक और ये हमने दो बार बनाया। और फिर यहाँ अगली चेन में हमें दो बार बनाना है, ये एक और ये दो।
ये देखें तीन चेन में हमने दो दो बार बनाया और फिर चौथी चेन में यहाँ पे मैं तीन बार बनाऊंगी। ये एक, ये दो और ये तीन, ये हो गया इस तरह से हमारा। और फिर यहाँ हमें दो दो बार ही बनाना है। ये देखें एक और ये दो, एक चेन में हमने बनाया, फिर यहाँ दूसरी चेन में भी हम दो बार ही बनाएंगे, ये एक और ये दो। फिर यहाँ तीसरी चेन में भी हमें दो बार ही बनाना है, ये एक और ये दो। ये सॉरी मेरा दूसरा बना नहीं, स्लिप हो गया। ये देखें यहाँ पे ये दो, हमने दो बनाया है। अब यहाँ पे देखिए आपको इधर से भी गिनना होगा। ये देखिए यहाँ पे ये एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, अभी हमें यहाँ पे एक दो तीन, तीन चेन और मिल रही है बनाने के लिए, तो इन तीनों चेन में भी हम बनाएंगे। तो देखिए हमारी चौथी चेन आ गई है, जिसमें हम तीन बार बना लेंगे। ये एक, ये दो और ये हमारा तीन। इसके बाद वाली दो चेन में हमें दो दो बार ही बनाना है। तो ये देखें ये एक बार और ये दो बार, और यहाँ लास्ट वाली चेन में भी हम दो बार ही बनाएंगे, ये एक बार और ये दो बार। अब हमें यहाँ पे नॉट लगा के कट करना है। ये देखें यहाँ से इस तरह से एक चेन हमने बनाई, इसे लंबा किया और लंबा करने के बाद यहाँ से हम इसे कट करेंगे। अब देखिए कट करने के बाद हमें क्या करना है, इसमें थोड़ी सी फिनिशिंग ले आनी है। फिनिशिंग ले आने के लिए हम यहाँ से अपने हुक को ऐसे डालेंगे इस तरह से, ऐसे करके, और ये जो हमारा ऊन है यहाँ से ऐसे हमें फंसा के और निकाल लेना है। ये हमने निकाल लिया। निकालने के बाद इसे हम पूरा ऐसे खींचेंगे और खींचने के बाद अब हम इसे यहाँ से ऐसे कट करेंगे। ये देखिए ये हो गया। अब ये जो पीछे वाला है, ये देखिए यहाँ आपके राउंड पे से निकलेगा, इसे आपको यहाँ से पकड़ के ऐसे थोड़ा सा खींच लेना है टाइट हाथों, जिससे यहाँ पे देखिए ये होल ना रह जाए। यहाँ पे देखिए अब होल नहीं है। हम क्या करेंगे, अब हमारा ये वाला जो ऊन है इसे भी यहाँ से ऐसे धागों से फंसा के हम निकाल के ले आएंगे। ये देखें हम डायरेक्ट ऊन को वहीं से नहीं कट कर सकते हैं जहाँ पे वो हो, क्योंकि अगर हम डायरेक्ट वहीं से एकदम पास से कट कर देंगे तो वो वहाँ से खुलने लगता है और उसकी फिनिशिंग भी नहीं अच्छी आती है। ये देखिए हमने यहाँ तक किया और यहाँ तक करने के बाद इसे हम यहाँ से ऐसे बांध देंगे, ये आपस में दोनों को बांध देंगे और बांधने के बाद हम इसे यहाँ से अब कट करेंगे। ये देखिए हमने यहाँ पे दोनों को बांध दिया। अब इसे हम पास से कट कर सकते हैं। ये हमने कट कर दिया। और यहाँ पे देखिए जो ऊन हमारा ऐसे निकला हुआ है इसे भी हम हल्का सा खींचेंगे। ये देखिए इस तरह से हम हल्का सा इसे खींच लेंगे और खींचने के बाद यहाँ से ऐसे कट कर देंगे। ये हमारा अब बहुत ही फिनिशिंग के साथ हो गया है। ये देखिए अब इस पे लगाने के लिए हमें यहाँ इस तरह की बो बनानी है। तो चलिए मैं वो आपको बनाना बताती हूँ कि किस तरह से हम इसे बनाएंगे। यहाँ पे देखें ये इस तरह से हमें इसे लेना है अपने पिंक वाले ऊन को। यहाँ पे आप लूप बना के फिर एक, दो, तीन और चार चार चेन बनाएं। इसमें हम इसे इस तरह से ज्वाइंट करेंगे। ये हमने ज्वाइंट कर लिया। ज्वाइंट करने के बाद हमें क्या करना है, देखें एक, दो और तीन, हमने यहाँ तीन चेन बनाई। तीन चेन बनाने के बाद हमें ये जो छोटा वाला सर्कल है इसमें डाल के हमें डबल क्रोशिया बनानी है। ये देखें ये छोटे वाले सर्कल में हमने डाला और डालने के बाद ये हमने डबल क्रोशिया बनाई। ये हमने एक बार बनाई और यहीं पे हमने एक और बार बनाई। हमने दो बार यहाँ पे डबल क्रोशिया बनाई। और फिर यहाँ एक, दो, तीन, तीन चेन बना के अपने इस छोटे वाले सर्कल में डाल के हम इसे स्लिप स्टिच से जोड़ देंगे। ये हमने यहाँ पे इस तरह से जोड़ दिया। जोड़ने के बाद हमें देखें फिर एक, दो, तीन, तीन चेन बनानी है और फिर हम यहीं पे डाल के डबल क्रोशिया दो बार बनाएंगे। ये एक और ये हमारा दो, दो बार बनाए। फिर यहाँ एक, दो, तीन, तीन चेन बनाने के बाद फिर हम इसे यहीं पे स्लिप स्टिच की हेल्प से जोड़ेंगे और जोड़ने के बाद हम क्या करेंगे, यहाँ पे इस तरह से नॉट लगाएंगे और नॉट लगाने के बाद इसे हम कट कर देंगे। ये हमारा कट हो गया। कट करने के बाद हमें क्या करना है, अपने दोनों ऊन को ऐसे थोड़ा सा टाइटली यहाँ से ऐसे खींच लेना है। खींचने के बाद हम क्या करेंगे, ये देखें यहाँ पे जो हमारा ऊन है इससे हम यहाँ इसे सेंटर पे इस तरह से बांध लेंगे। ये बांधने से ही इसकी अच्छी सी फिनिशिंग आएगी। हमने यहाँ पे देखें इस तरह से बांधा। इसे भी हम इधर ले आके अब पीछे हम नॉट लगा के अच्छे से इसे फिक्स कर लेंगे। यहाँ पे देखिए मैं इस तरह से नॉट लगा रही हूँ। मैंने बहुत ही बारीकी से आपको सारी चीज़ें यहाँ पे बताई हैं जिससे किसी को भी कोई कंफ्यूजन ना रह जाए। ये इस तरह से हमने यहाँ पे नॉट लगा दिया। अब हम क्या करेंगे, यहाँ से इसे कट कर देंगे। ये हमारा बन के रेडी हो गया है। ये देखिए ये इस तरह से यहाँ पे ऐसे लगेगा, ऐसे करके। और हमें यहाँ पे अपनी दो आंख लगा देनी है। यहाँ पे एक नाक लगाएंगे, फिर यहाँ पे थोड़े से स्टोन बटन्स वगैरह लगा देंगे। चलिए अब लगा लेते हैं। अब देखिए मैंने यहाँ पे ये दो ब्लैक कलर में मोती ली हुई है। अगर आपके पास ब्लैक कलर की मोती नहीं है तो आप ऊन में ही अपने देखें, मैंने जैसे हम यहाँ पे नॉट लगाते हैं इस तरह से नॉट लगाएं और नॉट लगाने के बाद क्या करें आप, यहाँ से ये जो एक्स्ट्रा आ रहा है इसे आप इस तरह से ऐसे कट कर दें। कट करने के बाद अगर आप देखेंगे तो ये आपकी ऐसे आँख बन गई है। ये हम क्या करेंगे, इसे लगा लेंगे यहाँ पे। आप चाहें तो इसे लगा सकते हैं, मैं आपको बस एग्जाम्पल के लिए बता दे रही हूँ। ये देखें यहाँ पे एक जगह हम लगा के देख लेते हैं, ये इस तरह से आँख आ जाएगी। ये देखें अगर आपके पास मोती नहीं है तो आप इस तरह से कर सकते हैं, बट मेरे पास यहाँ मोती है तो मैं यहाँ पे अपनी नॉट को अच्छे से यहाँ फंसा लूँगी जिससे निकले ना। और फंसाने के बाद अब हम यहाँ फ्रंट पे मोती लगा लेंगे। ये देखें ये इस तरह से आप यहाँ पे ज़रूरी नहीं है कि मोती ही लगाएं, आप मोती की जगह पे ब्लैक कलर के नग भी लगा सकते हैं। ये इस तरह से हमने यहाँ पे इसे किया और यहाँ से अपनी एक ब्लैक मोती लेंगे और देखें सिर्फ एक बार यहाँ हमें टक कर देना है इसे। इस तरह से हमने लगा दिया। वैसे भी मैंने उनको अपने चार बार करके डाला है तो यहाँ पे इसके खुलने निकलने के कोई चांस नहीं है। अब यहाँ पे अपने दूसरे वाली मोती को इस तरह से लगा दूंगी। ये देखिए हमने यहाँ पे इसे भी लगा लिया। लगाने के बाद हम इसे अच्छे से सेट कर लेंगे, कहीं से भी हमारा धागा नहीं निकल के आना चाहिए। ये देखें ये हमारा हो गया है। अब बैक साइड से हम क्या करेंगे, नॉट लगाएंगे और कट कर देंगे। ये हमने यहाँ से इस तरह से नॉट लगा दी। नॉट लगाने के बाद यहाँ से अपने ऊन को कट करके हटा देंगे। ये हमने यहाँ से कट कर दिया। ये देखें यहाँ पे ये दो आंख आ गई है। अब हमें यहाँ क्या करना है, एक रेड कलर का नग यहाँ पे लगा देना है नाक के लिए। ये देखें, और एक हाफ कटी हुई वाइट मोती हम यहाँ पे लगा देंगे। और ये देखिए मैंने ये स्टोन चेन ली है, ये इस तरह की, इसे मैं यहाँ पे ऐसे राउंड पे चिपका लूँगी तो ये हमारा हो जाएगा। चलिए मैं कर लेती हूँ, फिर आगे आपको बताऊँगी। ये देखिए ये हमारा कंप्लीट हो गया। हमने इस तरह से यहाँ पे देखें, ये एक, दो, ये तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ, दस और ये ग्यारह। टोटल हमने इस तरह से ग्यारह पीसेस बनाए हुए हैं। अब हम इसे अपनी ड्रेस के ऊपर लगाएंगे। बस ड्रेस के ऊपर लगाने से पहले हमें कुछ काम करना है। ये देखिए हम इन सबको किनारे करते हैं और यहाँ से अपनी ड्रेस हमने ली। इस पर हम थोड़ा सा आउटलाइन करेंगे पिंक कलर के ऊन से। तो यहाँ पे हमने अपना पिंक कलर का ऊन लिया हुआ है। सबसे पहले हमें देखें यहाँ पे आप इस तरह से करके चेन बना लें। ये एक, दो, काफ़ी लंबी सी हमें चेन बनानी है, बांधने के लिए हम बना रहे हैं ये चेन। तो इस तरह से हम यहाँ पे ऐसे करके चेन बना लेंगे लंबी सी बांधने के लिए। चलिए मैं लंबा करती हूँ, फिर आगे दिखाऊंगी। ये देखिए हमने यहाँ पे ये लंबी सी चेन बनाई है। अब हम क्या करेंगे, यहाँ पे इस तरह से इसे फ्रंट पे ज्वाइंट कर लेंगे। ये हमने यहाँ पे इसे ज्वाइंट कर लिया। अब ज्वाइंट करने के बाद हमें यहाँ पे क्या करना है, इस तरह से देखें ये हमने हाफ डबल क्रोशिया बनाई एक बार और फिर यहाँ हम इस तरह से करेंगे और हाफ डबल क्रोशिया बनाएंगे। ये हम आउटलाइन कर रहे हैं। ये देखें ये इस तरह से हमें हाफ डबल क्रोशिया बनाते हुए आउटलाइन कर लेनी है यहाँ पे। ये इस तरह से यहाँ से पूरा हम आउटलाइन करते हुए देखें, यहाँ से ये पूरा ये नेक पे करते हुए हम यहाँ से और यहाँ तक आएंगे। नेक पे हमें किस तरह से करना है, नेक पे हम देखिए दो दो चेन का गैप करते हुए बनाएंगे। दो चेन का गैप करेंगे, फिर एक बार बनाएंगे, फिर दो चेन छोड़ेंगे, फिर एक बार, फिर दो चेन छोड़ेंगे, फिर एक बार, इस तरह से नेक पे हमें बनाना है। चलिए मैं आपको थोड़ी दूर बना के दिखा देती हूँ, नहीं तो कोई कन्फ्यूज़न ना रहे किसी को। ये देखें ये इस तरह से हमने इधर तो हम इस तरह से थोड़ी थोड़ी दूर पे बनाते चले आएंगे। ये हमारी फ्रंट की साइड है, बट नेक पे घूमना और नेक पे बनाना थोड़ा सा हमारा अलग रहेगा। ये देखें ये अब हम एकदम ऊपर आ गए हैं, यहाँ से अब हमारी नेक स्टार्ट होगी। तो यहाँ पे हमें देखें राउंड में इसे घुमाना है, तो घुमाते ही जब हम हैं तो देखिए यहाँ पे हमने एक बार और यहीं सेम चेन में एक और बार, तीन बार हमें यहाँ पे बनाना होता है। अब यहाँ पे देखिए हमने दो चेन का गैप किया, एक बार बनाया, फिर यहाँ पे देखिए हमने यहाँ पे दो डबल क्रोशिया का गैप करने के बाद फिर एक बार बनाया, ये देखिए इस तरह से। फिर यहाँ पे हमें वही करना है, दो डबल क्रोशिया का गैप करने के बाद फिर एक बार बनाएंगे। इस तरह से हम इसे पूरा बनाएंगे। यहाँ पे मेरा ऊन फंस रहा है थोड़ा सा, ये इस तरह से यहाँ पे हमें करना है और ये हमने बनाया है। देखिए ऐसे हम पूरा यहाँ से पूरे नेक पे बनाएंगे और फिर जब हम यहाँ से नीचे घूमेंगे तो फिर यहाँ तीन बार बना के और यहाँ तक आएंगे। और फिर देखिए जब हम यहाँ तक आएंगे फिर तो फिर हमें यहाँ पे लंबी सी चेन बना के इसे कट कर लेना है। ये देखिए हमने यहाँ पे ये आउटलाइन कर लिया और यहाँ पे ये हमारी डोरी आ गई। अब हम इसके हेल्प से इसे आसानी से बांध लेंगे। अब देखिए हमें यह क्या करना है, ये जो हमने डिज़ाइंस बनाए हैं इसे हम यहाँ पे इस तरह से ऐसे इसका कान ऐसे बाहर बाहर की साइड रहे और ऐसे हम थोड़ी थोड़ी दूर पे यहाँ पे इसे लगाएंगे। आप चाहें तो यहाँ पे सिल सकते हैं, मैं यहाँ पे इसे ग्लूगन की हेल्प से चिपका दूंगी, थोड़ा सा जल्दी हो जाएगा बस। ये देखिए ऐसे हम इसे पूरे राउंड पे लगाएंगे। चलिए लगा लेती हूँ, फिर आगे बताऊंगी क्या करना है। ये देखिए हमारी ड्रेस यहाँ पे कंप्लीट हो गई है। मैंने यहाँ पे इसे लगा दिया है चारों साइड से, बहुत ही खूबसूरत लग रहा है गाइस। अभी मैं ऊपर से आपको दिखाऊंगी कितना सुंदर लग रहा है। तो ड्रेस को हम थोड़ा सा साइड करते हैं और अब हम कैप देख लेते हैं कि कैप कैसे बनानी है हमें। तो कैप हमारी जो है वो येलो कलर से स्टार्ट करेंगे हम। ये देखिए यहाँ पे हमें इस तरह से करना है और ये हम एक दो तीन चार, चार हमने चेन बनाई और यहाँ हम इसे इस तरह से स्लिप स्टिच की हेल्प से जोड़ देंगे। जोड़ने के बाद हमें क्या करना है, देखिए एक दो तीन, हमने तीन चेन बनाई। तीन चेन बनाने के बाद हम यहाँ पे इस तरह से डबल क्रोशिया बनाएंगे। देखिए एक बार बनाया, दो बार बनाया, इस तरह हम यहाँ टोटल सोलह बार डबल क्रोशिया इसके अंदर बनाएंगे। चलिए बना लेती हूँ, फिर आगे दिखाऊंगी क्या करना। ये देखिए हमने यहाँ पे सोलह बार बना दिया। अब हम क्या करेंगे, यहाँ इसे स्लिप स्टिच की हेल्प से जोड़ देंगे। जोड़ने के बाद हमें क्या करना है, यहाँ पे देखें ये एक दो तीन, हमने तीन चेन बनाई। तीन चेन बनाने के बाद यहाँ फर्स्ट चेन में हमने एक बार डबल क्रोशिया, सेकेंड चेन में हमने एक बार डबल क्रोशिया, थर्ड चेन में भी हमने एक बार और फोर्थ चेन में हमें दो बार डबल क्रोशिया बनानी है। ये देखें ये एक बार हमने बनाई और यही सेम चेन में हम एक और बार बनाएंगे। ऐसे ही हमें यहाँ तीन तीन चेन में एक एक बार, चौथी चेन में दो बार बना के डबल क्रोशिया और इसे स्लिप स्टिच से जोड़ लेना है लास्ट में। ये देखिए हमारा हो गया है। अब जिस तरह से हमने अपनी सेकेंड रो बनाई है उसी तरह हम यहाँ एक और रो बना लेंगे, तीन चेन में एक बार और चौथी चेन में दो बार डबल क्रोशिया बनाते हुए। ये देखिए यहाँ पे हमने तीसरा रो सेम तरीके से बना लिया। अब चौथे रो में हमें क्या करना है, सभी चेन में सिर्फ एक एक बार डबल क्रोशिया बनानी है। देखिए फर्स्ट चेन में हमने एक बार बनाया, सेकेंड चेन में भी हमने एक बार ही बनाया। ऐसे ही हम यहाँ सभी चेन में सिर्फ एक एक बार डबल क्रोशिया बनाएंगे। चलिए बना लेती हूँ, फिर इसे स्लिप स्टिच से जोड़ लूंगी, फिर आगे दिखाऊंगी क्या करना है। ये देखिए हमने यहाँ पे एक रो बना लिया। अब सेम इसी तरह से एक और रो बनाएंगे, सभी चेन में एक एक बार बना के इसे स्लिप स्टिच से जोड़ लेंगे। ये देखिए यहाँ पे हमारा ये कंप्लीट हो गया। अब हम क्या करेंगे, यहाँ सभी चेन में एक एक बार सिंगल क्रोशिया बनाएंगे। हमने एक चेन बनाई, यहाँ देखिए फर्स्ट चेन में एक बार सिंगल क्रोशिया, सेकेंड चेन में फिर से एक बार सिंगल क्रोशिया, थर्ड चेन में एक बार सिंगल क्रोशिया। इस तरह सभी चेन में एक एक बार सिंगल क्रोशिया बना के यहाँ इसे स्लिप स्टिच से जोड़ेंगे।
ये देखिए हमने यहाँ पे बना लिया। बनाने के बाद यहाँ स्लिप स्टिच से जोड़ के इसे नॉट लगा के कट कर दिया। अब हम क्या करेंगे, यहाँ से इसे ऐसे बराबर करेंगे। ये मैंने नॉट को एकदम पीछे रखा है। यहाँ से ऐसे बराबर करने पे यहाँ पे हमें दो कान बनाने हैं। तो देखिए यहाँ पे इस तरह से डालेंगे अपने हुक को और डालने के बाद ये येलो वाला ऊन यहाँ पे हम लगाएंगे। लगाने के बाद देखें एक दो तीन चार पाँच, हमने यहाँ पे पाँच चेन बनाई। पाँच चेन बनाने के बाद देखें एक दो तीन चार, हमने यहाँ पे इसे चार बार लपेट लिया। सेम जगह पे डालेंगे, फंदे को निकाला। ये देखें दो फंदे से एक बार, दो फंदे से एक बार, दो फंदे से एक बार, फिर दो फंदे से एक बार। यहाँ ऊपर हमारे पास दो फंदे रह गए हैं। और फिर देखें एक दो तीन चार, चार बार हमने लपेटा, सेम जगह पे डालेंगे। ये दो फंदे से एक बार, दो फंदे से एक बार, दो फंदे से एक बार, फिर दो फंदे से एक बार। अब देखिए फिर हमें यहाँ पे अब ऊपर तीन फंदे रह गए। फिर हमने इसे चार बार लपेट लिया। चार बार लपेटने के बाद फिर सेम जगह डालेंगे। सेम जगह पे डालने के बाद दो फंदे से एक बार, दो फंदे से एक बार, दो फंदे से एक बार और दो फंदे से एक बार। अब देखिए यहाँ ऊपर चार रह गए हमारे। अभी हमें और इसी तरह से बनाना है। ये देखें ये एक दो तीन और ये चार, हमने चार बार लपेटा। यही सेम जगह पे डालेंगे। ये देखें दो फंदे से एक बार, दो फंदे से एक बार, दो फंदे से एक बार और फिर दो फंदे से एक बार। अब यहाँ ऊपर अगर आप देखेंगे तो यहाँ पे हमारे पास पांच रह गए हैं। हम इस तरह से इसमें से निकालेंगे। निकालने के बाद देखें एक दो तीन चार पाँच छः सात, हमने यहाँ सात चेन बनाई। यहाँ इसे इस तरह से हम स्लिप स्टिच की हेल्प से जोड़ देंगे। एक साइड देखिए हमारी ये कान बन गया है। अब सेम इसी तरह से हम इसके दूसरी साइड भी बना लेंगे। ये देखें यहाँ से हमने नॉट लगा कट कर दिया, ये एक साइड का आ गया है। अब सेम ऐसे ही हम इधर भी बनाएंगे। चलिए बना लेती हूँ, फिर आगे दिखाऊंगी क्या करना है। ये देखिए ये हमारे दोनों साइड से इसके कान बन गए हैं। अब हम फिर से जहाँ से हमने कट किया था वहीं से अपना पिंक वाला कलर लगा लेंगे। ये देखिए ये इस तरह से हमने यहाँ पे इस तरह से लगाया। यहाँ पे इसे निकालेंगे और निकालने के बाद हमें यहाँ पे बुनना है इसे। ये देखें एक और ये हमने दो तीन, हमने तीन चेन बनाई। तीन चेन बनाने के बाद यहाँ पे देखें सेम चेन में हम इस तरह से डबल क्रोशिया बनाएंगे। हमें यहाँ सभी चेन में दो दो बार डबल क्रोशिया बनाना है इस तरह से। ये देखें फिर यहाँ नेक्स्ट चेन में हमें बनाना है दो बार। ये हमने ये एक बार बनाया और यही सेम चेन में हम एक बार और बनाएंगे। ऐसे करके हम यहाँ सभी चेन में दो दो बार डबल क्रोशिया बनाते हुए लास्ट में इसे स्लिप स्टिच से जोड़ेंगे। चलिए कर लेती हूँ, फिर आगे दिखाऊंगी क्या कर। ये देखिए कैप पे भी हमने यहाँ पे फ्रिल बनाने के बाद इस पे भी दो आंख लगा ली, एक नाक, और ये हमने बो बना के लगा दिया है। बहुत ही खूबसूरत लग रही है। हमारी मैचिंग की यहाँ पे कैप भी रेडी है। तो चलिए अब kanhaji को ये ड्रेस पहना के देख लेते हैं कैसी लग रही है उनके। अब देखिए फ्रेंड्स हमने यहाँ पे ये छह नंबर के kanhaji को ले लिया है। पहनाने से पहले हम क्या करेंगे, जो हमारी एक साइड की डोरी है यहाँ कहीं से हम इस तरह से निकाल लेंगे। ये देखें यहाँ कहीं से ऐसे करके इसे निकाल लेंगे। ऐसा करके निकालने से जब हम पहनाते हैं तो बहुत अच्छे से इसे फिटिंग बहुत अच्छी आती है। ये देखिए यहाँ से हमने इसे निकाल लिया। अब क्या करेंगे, यहाँ पे इस तरह से kanhaji को डाल देंगे अंदर और इस तरह से हम यहाँ पे इनके पहले ये नीचे वाले हाथ में पहना लेंगे ड्रेस को। ये देखें, ये नीचे वाले हाथ में आ गई। फिर इधर से करके ये इस हाथ में इनके हम डालेंगे। पहनाने में कोई दिक्कत नहीं होगी, बहुत आसानी से आप इसे पहना सकते हैं। अब देखिए, ये जो हमने अंदर से डोरी की है, इसे इस तरह से ऐसे हम टाइट करेंगे और यहाँ से ऊपर वाली डोरी को भी हम हल्का सा ऐसे, बहुत ज़्यादा नहीं हमें टाइट करना है, ये इस तरह से करके यहाँ फ्रंट पे ले आएंगे और फ्रंट पे ही हम इसे बांधेंगे। बांधने के बाद हमें अपनी ड्रेस हल्की सी सेट करनी है। ये हमने बांध दिया। बांधने के बाद यहाँ से हमें इसे ऐसे निकाल देना है। निकालने के बाद यहाँ पे हम अपनी ड्रेस को इस तरह से सेट कर देंगे। आप देखिए कितने अच्छे से इन्हें फिट आ गई है, पूरा चारों तरफ से एकदम अच्छे से राउंड है। तो चलिए मैं आप सामने से दिखा रही हूँ कि किस तरह का इसके साथ लुक आ रहा है kanhaji का। फ्रंट से भी आप देख लें। ये देखिए, मैंने यहाँ पे पूरी ड्रेस इन्हें पहना दी है कैप के साथ। अब इस पे आप कोई भी येलो कलर की माला, ज्वेलरी पहनाएंगे तो बहुत ही खूबसूरत लगेगी। तो ये थी हमारी आज की वीडियो। I hope video आपको पसंद आई होगी। अगर अच्छी लगी है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, चैनल को भी सब्सक्राइब करें और मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए हरे कृष्णा, राधे राधे।